नमस्कार, मैं अरुणेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं The LogSabha. आज The LogSabha का जो लोकसभा चैनल है उसका सफ़र जो है वो प्रतापगढ़ पहुंच चुका है। Pratapgarh Vidhansabha जो आपको बता दूं दो हज़ार सत्रह में यहाँ से अपना दल और भाजपा के गठबंधन से अनुप्रिया पटेल की जो अपना दल पार्टी है उससे यहाँ के कैंडिडेट जीते थे। लेकिन इस बार कहा जा रहा है दो हज़ार बाईस के चुनाव में कि चुनावी समीकरण बहुत हद तक बदल गए हैं। कारण उसके कई सारे हैं। कारण उसका ये भी है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि महंगाई की बहुत मार है, कुछ लोग कह रहे हैं बेरोजगारी की बहुत मार है, वहीं कुछ लोग इस बात से संतुष्ट हैं कि महीने में दो वक्त राशन मिल रहा है, वहीं कुछ लोग इस बात से भी संतुष्ट हैं, वो लोग दावा कर रहे हैं कि गुंडा राज खत्म हो गया है। लेकिन ज़मीनी हकीकत क्या है, प्रतापगढ़ के असली मुद्दे क्या हैं, क्या है यहाँ की जनता की सोच कि वो जो सत्ताईस तारीख को जो चुनाव होने वाले हैं, यहाँ पे मतदान होने वाले हैं, उसमें मतदान केंद्रों की ओर क्या सोच रख करके जाएंगे इस बार, और क्या फिर से एक और बार प्रतापगढ़ जो है, प्रतापगढ़ ने वैसे तो कई अलग अलग पार्टियों से अपने प्रतिनिधित्व के लिए विधानसभाओं में कई नेताओं को अलग अलग पार्टियों के भेजा, लेकिन अब ये देखना होगा कि भाजपा फिर से यहाँ पर अपनी ज़मीन बचा पाएगी या फिर इस बार भाजपा की ज़मीन यहाँ से खिसकेगी। ये हम यहाँ के लोगों से जानेंगे। बिल्कुल आम लोग हैं, मैं आपको बता दूं, बड़ी बड़ी टीवी मीडिया हाउसेज में आपको हो सकता है कि ऐसा मिल जाए कि वो लोग फिक्स जो रहते हैं वैसे मिल जाएं, लेकिन यहाँ पे बहुत ही आम साधारण लोग हैं जो यहाँ के लोग हैं, जो असली मुद्दे यहाँ के बता सकते हैं। क्या नाम है भाई?
प्रवीण कुमार श्रीवास्तव।
इस बार क्या लगता है प्रतापगढ़ की जनता किस ओर है?
भाजपा, योगी जी।
कारण?
सुरक्षा है जी।
सुरक्षा एक बड़ा कारण है। इनसे पहले सरकारों में क्या रहता था? सुरक्षा
पूरी तरीके से गुंडा राज था, गुंडा राज, चोरी, डकैती, छिनैती, अपहरण, हत्या,
पूरी तरीके से गुंडा राज है।
यही सामने सामने हम लोग कई अपहरण देखा है, कई छिनैती देखा है, यही सामने सड़क से
हर चीज़।
अच्छा,
छीन कर भागते हुए, बेटियों को उठा ले जाते हुए, कोई रोकने वाला, कोई सुनने वाला नहीं रहता था। अगर जाइए तो पुलिस प्रशासन में कोई सुनने वाला नहीं था,
पुलिस प्रशासन में कोई सुनने वाला?
कोई सुनवाई नहीं होती थी इसके पहले अखिलेश राज में।
हम्म हम्म
अब जब से योगी जी का शासन हुआ है, ये डंडा बहुत अच्छी तरह चला है। हम लोग इज्जत से कम से कम कमा खा रहे हैं, बस यही बहुत है।
अच्छा,
परिवार का, बहू बेटियों की इज्जत वो सुरक्षा सके। हमसे कोई कह तो नहीं रहा है कि पाँच लाख पहुंचा दो, दो लाख पहुंचा दो, नहीं तो तुमको मार डालेंगे। पहले प्रतापगढ़ में आम बात थी ये,
और कोई सुनवाई के लिए कभी?
कोई सुनवाई नहीं, कोई सुनवाई नहीं होती थी।
महंगाई एक बहुत बड़ा मुद्दा बताया जा रहा है इस बार।
कुछ नहीं महंगाई, कुछ नहीं है।
महंगाई कुछ नहीं है।
अरे सरकार इतना राशन फ्री दे रही है, हर तरीके की सुविधा दे रही है।
जहाँ तक बात है, हम लोग भी जानते हैं कुछ। उन्नीस सौ सतहत्तर में इंदिरा जी हारी थी, उसमें भी महंगाई मुद्दा था। हर चुनाव में महंगाई, गरीबी, ये हमेशा राजनीतिक मुद्दा होता है। लेकिन महंगाई के साथ साथ आमदनियाँ भी तो बढ़ती हैं। अभी आप देखिए, आज से पाँच सात साल पहले लोगों की दिहाड़ी ढाई सौ होती थी, आज चार सौ दिहाड़ी है। हर आदमी की अर्निंग बढ़ी है। तो जब आमदनी बढ़ेगी तो महंगाई भी बढ़ेगी, विकास होगा तो महंगाई आएगी। ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। अब इसको राजनीतिक मुद्दा बनाना, चूंकि राजनीतिक माहौल चल रहा है, किसी के पास कोई, पहली बार है कि यूपी के चुनाव में हम लोग इतने दिन से चुनाव देख रहे हैं, पहली बार है कि यूपी के चुनाव में भ्रष्टाचार और कानून व्यवस्था मुद्दा नहीं है, इसको विपक्षी भी नहीं बोल पा रहा है। और ये दोनों मुद्दे ही जनता के सरोकार से जुड़े हैं। अभी मुद्दा क्या बोल रहे हैं? गरीबी है, महंगाई है, बेरोजगारी है। भाई बेरोजगारी क्या, जब आप हाई स्कूल पास हो गए और नकल करके पास हो गए, कहाँ से आपको रोजगार मिलेगा? काम करने वालों के लिए कोई बेरोजगारी नहीं है। और महंगाई विकास से जुड़ा हुआ है।
महंगाई विकास से जुड़ा हुआ है और काम करने वालों के लिए कोई रोजगार नहीं। लेकिन भाई साहब ने जैसे कहा अभी कि कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था का जब सवाल आता है तो हाथरस कांड याद आता है, है ना? और भी कई सारे टैनी, जो अजय मिश्रा टैनी के लड़के आशीष मिश्रा टैनी, लखीमपुर खीरी वाला कांड याद आता है।
हाँ, तो अगर किसी को गलत ढंग से फंसाया जाए तो वो तो अलग की बात हो गई। दो हज़ार सत्रह से पहले जितनी अराजक अराजकता उत्तर प्रदेश में थी, आज कहीं देखने को मिल रही है। रही बात महंगाई की, हमें मानते हैं महंगाई थोड़ी है, लेकिन उस उससे ज़्यादा हमको जो है दिहाड़ी मजदूर आज छः सौ रुपये पा रहा है, तो थोड़ा सेक्रीफाई करने के लिए तो थोड़ा दर्द उठाना ही पड़ेगा। और यहाँ रही बात यहाँ जीतने की, तो ये आप मान के चलिए सदर से, रानीगंज से, पट्टी से बीजेपी के यहाँ पाँच के पांचों सीटें निकल के जाएंगी बाहर।
भाई जहाँ तक टेनी की बात है, टेनी वो गृह राज्य मंत्री हैं, उनके लड़के से क्या हुआ, गलती क्या हुई, क्या किया, वो तो जांच का विषय है। वो मामला देखिए सब जुडिश सब जुडिश है। अब अदालत क्या फैसला करेगी, उसका एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन भी चल रहा है, हाई कोर्ट का रिटायर्ड जज है वो कर रहा है। लेकिन उनके लड़के को गिरफ्तार किया गया, एक सौ कुछ दिन वो जेल में रहे, हाई कोर्ट से उनको जमानत मिली, उसमें कोई कोताही नहीं हुई। सरकार ने तो उनका पक्ष लिया नहीं।
कोर्ट का विषय है,
सरकार इसके पहले आप देखिए नेत माननीय नेताजी थे, बलात्कार होता था, कहते थे लड़कियों से बच्चों से गलतियां हो जाती थी। तो ये अंतर देखिए, ये कार्रवाई तो कर रहे हैं, चलिए ठीक है, कोई गलती करता है। अब हाथरस की बात आपने किया, हाथरस में जो भी दोषी थे तो तत्काल पकड़े गए, आज भी वो जेल में, उनको सजा भी हुई। तो उसमें सरकार का क्या दोष है?
लेकिन वो आरोप लगाते हैं कि वो जला दिया बच्ची को।
भाई देखिए ये राजनीतिक है, अब किसी को कोई मुद्दा नहीं मिल रहा है तो ये सब मुद्दे बनाए जाते हैं, मुद्दे बनाए जाते हैं।
बीजेपी जब अपने
ठीक है, क्या नाम है आपका?
मनोज कुमार श्रीवास्तव।
मनोज जी, मुझे ये बताइए, प्रतापगढ़ में जिस प्रकार से इन्होंने कहा कि सब कुछ खुशहाल एकदम चल रहा है भाजपा सरकार में, कितनी सत्यता है?
सही है, सबसे बड़ी है सुरक्षा। सुरक्षा से बढ़ के कोई चीज़ नहीं है। हर आदमी सुरक्षित है, आराम से अपनी कमाई कर रहा है, कमाई करके अपने परिवार में आ रहा है। इससे बड़ी कोई चीज़ नहीं।
महंगाई कोई मुद्दा नहीं।
महंगाई कोई मुद्दा नहीं। महंगाई अगर है तो वैसे आदमी की अर्निंग भी बहुत आगे बढ़ रही है। राशन भी फ्री मिल रहा है।
अच्छा, राशन की बात से मुझे एक चीज़ और याद आई, राशन से मुझे एक चीज़ याद आई कि जिस प्रकार से आपने कहा राशन दे रही है, ठीक है, किसान को भी दे रही, गांव में भी दे रही, देहात में भी दे रही, लेकिन देहात में किसान का सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि छुट्टा जानवर, पूरा जो छुट्टा जानवर हैं वो पूरा खेत चर जा रहे हैं। वो कह रहे हैं दो राशन कितना दे देगी हमको सरकार?
राशन
भाई देखिए, हम बता रहे हैं आपको छुट्टा जानवर के बारे में।
जी
छुट्टा जानवर किनके हैं?
हम्म
सरकार ने गोकशी पर पाबंदी लगाई। क्या लोग चाहते हैं सड़कों पर गायों की हत्या हो? ये मतलब होता है एक तरफ हम गाय की पूजा करेंगे, दूसरी तरफ हम स्लाटर हाउस भेजें, स्लाटर हाउस में गाय काटी जाएंगी। हम कह रहे हैं जो बछड़े, जो सांड छूटे हैं, ये किनके हैं? ये किसानों के ही हैं, हमारे आपके जैसे लोगों के ही हैं। उनको आप सुरक्षित नहीं रख सकते हैं। उसके बाद वो धीरे धीरे उसका भी बंदोबस्त करेंगे। अभी उस दिन मोदी जी ने कहा बाराबंकी की रैली में कि हम इसका पूरा का पूरा इंतजाम करेंगे। योगी जी भी कह रहे हैं कि हर किसान को एक हज़ार रुपया एक जानवर पे देंगे। लेकिन अब केवल ये केवल सरकार का दोष नहीं है और गोकशी नहीं हो पाएगी। गोकशी होना ये बहुत बड़ा अपराध है और जानवर हमारे लोगों के ही हैं, ये कोई मुद्दा नहीं है।
इस शासन में हमने कई शासन देख चुके हैं, कई शासन देखे, लेकिन इतनी ईमानदारी किसी शासन योगी और मोदी को, इतनी पारदर्शिता, इतनी ईमानदारी, इतनी वो कहीं नहीं दिखाई दी। और तुरंत एक्शन ले लेना, हर चीज़ पे तुरंत एक्शन ले लेना। इसलिए बीजेपी गवर्नमेंट से अच्छी कोई गवर्नमेंट नहीं।
बीजेपी गवर्नमेंट। एक भाई साहब और बैठे हैं शांति से, क्या नाम है आपका?
शिवनारायण पांडे।
क्या लगता है इस बार
जी,
कौन सी गवर्नमेंट सही है आपके हिसाब से इस बार आनी चाहिए?
ये बीजेपी।
बीजेपी। कारण?
कारण यही है कि हम लोगों को राशन और जिस संकट में पड़े हुए थे, जैसे कोरोना काल आया था, इसमें भी वैक्सीन लगवाना, लोगों के मतलब बचाव के लिए राशन, सब चीज़ें व्यवस्था करना, घर घर मिल रहा
हाँ हम्म अखिलेश ने तो कहा बीजेपी की वैक्सीन है।
जी।
अखिलेश यादव कहे थे बीजेपी की वैक्सीन है।
ये अखिलेश भी कुछ भी कह सकते हैं।
अखिलेश यादव तो कुछ भी कह सकते हैं, उनके पास कहने के लिए बचा क्या है? वो अपनी ज़मीन नहीं बचा पा रहे हैं, उनके पास बचा क्या है? ये अनाप शनाप आरोप लगाएंगे।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि इस बार तीन सौ पार जाएंगे वो, भाजपा भी कह रही छह सौ सीट तो है।
अखिलेश यादव चालीस सीट में, चालीस।
सपने हसीन सपना देखने को कोई रोक नहीं सकता। सपना तो रात में आता है बारह बजे रात में, तो वही मुंगेरी लाल के हसीन सपने वो भी देख सकते, उनको भी अधिकार है सपना देखें। अभी तो वक्त बताएगा दस दिन बाद।
क्या लगता है आपको कितना आंकड़ा छू पाएंगे?
वो अगर पिछली बार कितना था उनका, पैंतालीस है, पैंतालीस है सैंतालीस था, कुछ था, बहुत होगा तो पाँच छः और बढ़ जाएंगे बस।
बढ़ जाए या घट जाए, घट भी सकते हैं, जरूरी नहीं बढ़ जाए, घट भी सकते हैं, लेकिन पूर्ण बहुमत से हमारे बाबा ही आएंगे, अब आते रहेंगे।
आते रहेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
हरिश्चंद्र।
हरीश चंद्र जी, क्या लगता है इस बार सरकार एकदम हरीश राजा हरिश्चंद्र जी की तरह चल रही है?
वो सही है, जो कुछ चल रहा है सरकार, हाँ बिल्कुल ठीक है। नहीं नहीं <laughs> ठीक चल रही है, ठीक चल रही है सर।
हैं, ठीक चल रही है। क्या अच्छा लगा इस सरकार?
सब कुछ अच्छा लगा, जो सुविधाएं मिल रही हैं सब ठीक ठाक मिल रही हैं। जो भी उन्होंने दिया है सब जनता को सब ठीक ठाक दिया है। जो जो उन्होंने भेजा है सब कुछ हम लोगों को मिल रहा है।
अच्छा, सब आप तक पहुंच रहा है।
हाँ हाँ बराबर।
घर वाली योजना है, राशन की योजना है, सम्मान निधि है, उज्ज्वला योजना है, हैं?
हाँ घर वाली योजना है तमाम, हाँ सब कुछ, सब सब आ रहा है, सब सब आ रहा है।
योजनाएं बहुत आती थी लेकिन मिलता कुछ नहीं था।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि सिलेंडर तो दे दिया, भरवाएं कैसे, इतना महंगा
अरे भरवाएंगे हम कि सिलेंडर भरवाएंगे, काहे तो हम अब कमा के भरवाएंगे, सब वही करेंगे।
है? चार सौ रुपये का नौ सौ रुपये कर दिया।
तो क्या हुआ, दो हज़ार तेरह में भी नौ सौ रुपये में था।
अच्छा, हम्म,
दो हज़ार तेरह से कंपेयर करिए आप, दो हज़ार बाईस में कहाँ महंगा हुआ है।
राहुल गांधी की गवर्नमेंट में बारह सौ रुपए था सिलेंडर,
ऐसी बात करने वाले गए
अच्छा,
बारह सौ रुपए से सिलेंडर का दाम था राहुल गांधी के गवर्नमेंट में।
कब था कांग्रेस में?
हाँ, कांग्रेस के पीरियड में जो यूपीए की गवर्नमेंट थी, बारह सौ रुपये प्रति सिलेंडर, और वो लाइन लग, लगती थी। आज लाइन नहीं लगाना पड़ रहा है, घर पे सिलेंडर पहुंच रहा है, आराम से पहुंच, जब चाहे तब ले लीजिए। ये आप सब समझ लीजिए। इसलिए बाबा से अच्छा, मोदी से अच्छा कोई नहीं है, कोई।
कोई नहीं। अच्छा, Akhilesh Yadav का जी हाँ
योगी जी का सबका साथ सबका विकास चरितार्थ इसलिए शरीर एकदम सही है धरती पर कि मैं पूर्व इस समय पूर्व प्रधान हूँ।
ठीक है,
हमारे यहाँ डेढ़ सौ परिवार मुस्लिम मुस्लिम परिवार हैं। एक भी परिवार ऐसा नहीं है जिस घर में मुस्लिम परिवार में भी गैस सिलेंडर फ्री हमने न भिजवाया हो न दिया हो,
योगी जी को मुस्लिम विरोधी बताया जाता है।
गत्ता ही नहीं। विकास के मामले में बता दें, राशन
नहीं है मुस्लिम वो देखिए सुन लीजिए, योगी जी अराजकता विरोधी हैं। वो योगी जी देशद्रोह को बर्दाश्त नहीं करेंगे। ऐसा कृत्य जो करेगा योगी जी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, वो चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, कोई भी हो, अराजकता नहीं बर्दाश्त करेंगे।
ठीक है,
जो योजनाएं थी बाबा की, यूपी गवर्नमेंट की, सबको एक समान गई, कहीं देख वो नहीं हुआ।
नहीं नहीं, एक चीज ये बताएं आप, एक चीज ये बताएं कि जो योजना सरकार ने चलाई है, क्या वो धर्म और जाति को देखकर योजना चलाई है?
लेकिन योगी जी जब जी
सारा सारा योजनाओं का लाभ चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो कोई भी हो, सबको बराबर और निःशुल्क, एक नए पैसे के उसमें गड़बड़ी नहीं हुई है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, आप अखिलेश जी को थोड़ा सा गर्म पानी से मुंह पे छिट्टा मार के उनको जगा दीजिए कि दिन में मुंगेरी लाल के हसीन हसीन सपने न देखें।
ढाई सौ टाउन एरिया सिटी है यही, ढाई सौ मुस्लिम परिवार को आवास मिला है ढाई ढाई लाख रुपए का।
लेकिन वो बयान दे, योगी जी मंच से बयान देते हैं नमाजवादी और ये सब चीज़ें करते हैं, अस्सी और बीस वाला आंकड़ा बताते हैं।
आतंकवाद करते समय अगर केवल काहे काहे केवल मुसलमान ही क्यों पकड़े जाते हैं?
अब बम दगाते हैं, बम दगाने में, कत्ल करने में, छिनैती करने में, डकैती करने में, आतंकवादी करने में।
पे हमला करने वाले, काशी में संकट मोचन मंदिर पे हमला करने वाले, वहाँ कैंट स्टेशन पे हमला करने वाले, ऐसे विक्टिम जो जो भी वो, जो भी वो, वो मुजरिम थे उनको छोड़ने का काम करने वालों को क्या कहा जाएगा? नमाजवादी नहीं कहा जाएगा? आप बताइए क्या कहा जाएगा? भाई भाई नमाज नमाज वो चिढ़ाने का एक तरीका है, धर्म का है तो ठीक है, वो चिढ़ाने का तरीका है। कांवड़ यात्रा निकलती थी उस पर प्रतिबंध लगाते थे, वो डीजे नहीं बजेगा, सारी चीज़ों पर प्रतिबंध लगाना, हिंदुओं के विशेष पर्व पे उनके हर चीज़ पे तब वो लगाना, क्या कहा जाएगा? तुष्टिकरण करते थे वो, तो नमाजवादी है।
तुष्टिकरण की राजनीति आरोप लगता है। अच्छा, क्या नाम है भैया आपका?
श्याम नारायण शर्मा।
श्याम नारायण जी, अखिलेश यादव इस बार कह रहे हैं धुआं वाले को धुआं धुआं कर देंगे।
अखिलेश जी खुद ही धुआं हो जाएंगे।
अच्छा,
जी।
कैसे?
बीजेपी जीतेगी बस।
हैं?
बीजेपी।
कारण?
कारण है कि शासन बढ़िया है भाजपा में और सारी सुविधाएं भी मिल रही हैं।
हाँ ठीक है। कह रहे हैं अस्सी वाला तेल दो सौ रुपए में खा रहे हो, वो
वो ठीक है, वो अपनी जगह ठीक है।
ठीक है, चला लेंगे काम।
जी बिल्कुल।
और काम किससे नहीं चलेगा अगर हो जाएगा तो?
काम हर चीज़ बराबर चल रहा है, सब कुछ बराबर हो रहा है, सारी सुविधाएं मिल रही हैं हमको, ठीक है। और शासन भी बढ़िया है, बहन बेटियां सब भी सुरक्षित हैं।
सुरक्षित हैं, महंगाई कोई मुद्दा नहीं है, बेरोजगारी
जी। महंगाई कोई मुद्दा नहीं है। बेरोजगारी बेरोजगारी जो कोई काम करने नहीं जाएगा बेरोजगारी बेरोजगारी रहेगी। काम करने के लिए बेरोजगारी नहीं है सर।
कोई बेरोजगारी नहीं।
जी।
प्रतापगढ़ में क्या लगता है इस बार?
बीजेपी।
बीजेपी, पक्की बात।
जी पक्की बात है,
कितने मतलब कितना लगता है आंकड़ा अब?
पूरी पूरी रहेगी बीजेपी।
अच्छा, फुल फॉर्म में आएगी।
जी जी।
क्या नाम है भैया, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद हाशिम सर।
क्या लगता है इस बार
सर ठीक है, मतलब जो बीजेपी सरकार ठीक है, मतलब चल रही है अच्छी सरकार।
ठीक चल रही है?
हाँ केवल सर मतलब सारी मतलब सर जो है सार जो मतलब यही थोड़ा मतलब हम लोग मतलब हाँ यही सार यही।
कैसे, मतलब क्या? जानवर वाला, आप गांव से आते हैं, किसान हैं, तो मतलब जानवरों से परेशान हैं।
हाँ सर। हाँ सर। बहुत मतलब एकदम परेशान है, बहुत ज़्यादा परेशान है सर।
हम्म तो ये अभी भाई साहब बैठे थे, ये कह रहे हैं कि जो जानवर हैं वो तो किसानों के ही हैं।
किसान के तो हैं मतलब वो छोड़ देते हैं और सब मतलब छोड़ देते हैं उसको, मतलब उसका मतलब पालन नहीं करते, जो मतलब उसको छोड़ दे वही छोड़ते हैं, वो क्या करे, वो सरकार अपने बांधेगी जो।
हाँ,
मगर यह कि सर मतलब हम लोग मतलब बहुत तंग आ गए हैं, पूरा चढ़ ले रहे हैं समझ लीजिए, पूरा पूरा एकदम समझ लीजिए।
पूरा चर देते हैं।
हम लोग यहाँ से भैया जाके देखिए मतलब पूरा एकदम समझ बाल निकलने वाली है, पूरा सब चढ़ गए, हम लोग क्या खाएं बताइए इसका सुविधा।
जो ये कह रहे हैं योगी जी दो महीना में दो बार राशन दे रहे हैं, सम्मान निधि देते हैं।
हाँ हाँ सर, इस यही तो ना मिले तो फिर मैं भूखा तो मर ही जाएगा इंसान। ये तो मिल रहा है, बहुत अच्छा मिल रहा है मतलब जो है, मगर यही यही सर जो है मतलब यहाँ यही सर, हाँ हाँ ये सब मिल रहा है।
हाँ, ये मिल रहा है, योजना बहुत सही है। अच्छा, ये सबसे बड़ी समस्या आपके लिए है, सांड जानवर चल रहे हैं।
हाँ ये जानो हाँ हाँ मतलब खेती नहीं हो पा रही है बस।
हम्म सुने, आप लोग कह रहे थे कि बहुत बता रहे थे कि समस्या नहीं है, ये भी समस्या है।
भाई मैं ये कह रहा हूँ, आपने भूखा नंगा जानवर को छोड़ दिया दूध खा करके, और उसको भूख लगेगी तो वो पेट नहीं भरेगा अपना, किसका खाएगा वो? वो खाने बांग्लादेश थोड़ी ना जाएगा, यहीं तो रहेगा।
मेरा सवाल ये है, मेरा मेरा सवाल ये है भैया, मेरा सवाल ये है कि जानवर अगर छोड़ दिया गया, आपने जो भी गौकशी पे रोक लगाई, सरकार ने जो भी किया है, ठीक है, अच्छी बात है, रोक लगा दी, अच्छी बात है, लेकिन उनके लिए क्या प्रबंध किया गया, ये सबसे बड़ा सवाल है। अगर किसान छोड़ भी रहा है तो उसके लिए प्रबंध क्या है?
ये सरकार ऐसी है, ये कोई भी प्रयास ईमानदारी से करती है, योजनाएं बनाती है, योजनाएं सफल भी होती हैं, योजनाएं फेल भी होती हैं।
ठीक है,
अगर जब योजनाएं फेल होती हैं तो ये सरकार उस पर ईमानदारी से फिर आगे काम करके उसको सफल बनने का प्रयास करती है।
मतलब आपको लगता है कि विफल हुई है?
इसलिए हमको भरोसा, इसलिए हमको विफल हुई है, इसलिए हमको भरोसा है कि अगला पाँच साल इनको फिर दिया जाएगा, तो ये छुट्टा आवारा पशुओं से हमको निजात निश्चित तौर पर ये दिलाएंगे। और गोकशी बंद होनी चाहिए, बंद है, ये बहुत बहुत अच्छी बात है।
देखिए जानवरों को मारना तो कहीं भी कोई वो
प्रधानमंत्री ने भी ये कहा, नहीं,
नहीं, बिल्कुल
नहीं है।
हमारे प्रधानमंत्री ने भी उस रैली में हमको आश्वस्त किया है कि हम दस मार्च के बाद हम इसका पूरा पूरा जो है व्यवस्था करेंगे, हमारे किसानों को कोई तकलीफ नहीं है।
उचित नहीं है, हमारे देश में उचित नहीं है। हमको इन सबों में पूरा भरोसा है, योगी जी और मोदी जी पे हमको पूरा भरोसा है, वो जो कह रहे हैं वो करने का पूरा प्रयास करेंगे। समय लग सकता है लेकिन इसका निदान होगा।
हाँ, खेती, इधर आ इधर आ जाइए आप, उधर पीछे मत खड़े होइए।
खेती नहीं हो पा रही है सर जो है, नहीं हो पा खेती नहीं हो,
अगर आप अपनी कोई बात कह रहे हैं तो आगे आके कहिए।
हाँ सर खेती नहीं हो पा रही है सर, मतलब इससे हाँ हाँ वजह से जो है सर।
खेती नहीं हो पा रही जानवरों की वजह से, है ना?
हाँ सर, और बाकी सब सब सुविधा।
कितनी खेती है आपके पास?
अरे तीन बीघा सर जो है।
तीन बीघा है, मतलब छोटे किसान हैं आप, पूरा लगभग उसी पे।
हाँ सर ज़्यादा, हाँ बस अब उसी में अपना परिवार चलता रहता है भाई। हम लोग किसान हैं, वही से खाएंगे, वही पिलाएंगे, वही जानवर रखते हैं भाई।
जानवर आप भी रखते हैं?
हाँ भाई, हम तो भैंस रखते हैं, भैंस के दूध काम करते हैं हम लोग।
कौन से जानवर हैं आपके पास? अच्छा, दूध का काम करते हैं, मेन आपका दूध का ही।
हम्म हाँ दूध काम है
तो छुट्टा जानवर किस प्रकार के छुट्टा जानवरों में कौन कौन से, गाय और बैल रह सांड रहता है ये?
बस। गाय बैल, गाय गाय बैल बस वही भाई भाई छोटे बड़े हो जाएंगे तो साथ हो ही जाएंगे ना सर।
अच्छा, गांव में आप कभी पूछे नहीं कि ये कहाँ से आ रहे हैं?
अरे सब वही किसान छोड़ते हैं, और कौन छोड़ेगा भैया? जो पाले हैं वही छोड़ देते हैं,
तो उन लोग के आप कभी कहे नहीं?
और क्या भाई। जो जो वो क्या मतलब भाई जो पाले हैं वही छोड़ देते हैं, जब तक दूध दे रही है दे रही है, बस जो दूध बंद कर दिया छोड़ दिया, हाँक दिए, वो क्या करे भाई।
गौशाला जो बनवाए हैं वो सब
अरे सर गौशाला बात मत करिए जो है।
अच्छा है ही नहीं।
अरे भाई कि नहीं है वो, उसका कोई पालन करते ही नहीं जो है, तो क्या करेंगे भाई।
रुपया दे रही गवर्नमेंट इस समय जो जो रख रहा है अपने पास, जो अपने पास रख रहा है जानवर, उसको नौ सौ रुपया मिल रहा है रख रखाव के लिए।
किसको दे रही है?
और क्या चाहिए हम महीने का?
नौ सौ रुपये महीने का। और खर्चा कितना एक जानवर का महीने का?
है, बहुत ज़्यादा होगा, पाँच सौ रुपया सात सौ रुपया होगा, और कितना खाएगी एक जानवर?
वो बता देंगे अभी भैया, सही सही बता देंगे। एक जानवर रखने का खर्चा कितना है महीने का?
अरे सर जानवर पीछे मत पूछे, जानवर एक दिन दो सौ रुपये खर्चा है एक दिन में।
एक दिन में दो सौ रुपये खर्चा है जानवर का।
किस जानवर का है? जो जानवर दो सौ रुपये खा रहा है वो हजार रुपये दूध भी दे रहे हैं, और जो जानवर दूध नहीं दे रहे हैं उनके पीछे पच्चीस रुपये भी खर्चा नहीं है।
दूध दे रही है ना।
पहले जाके इससे भी पूछिए, सही है गलत है।
पूछिए कि दुधारू जानवर पे खर्चा है, गैर दुधारू में कहाँ खर्चा है?
भाई वो भैंस वो भैंस रखे हैं,
दो सौ रुपया बता रहे हैं, ये कैसे मान ले भाई?
एक चीज़ और पूछनी है, अगर जानवर दूध नहीं देगा उसको खाना खाना खिलाना छोड़ देंगे क्या किसान?
वो भैंस
देखिए दुधारू के लिए स्पेशल भोजन की व्यवस्था की जाती है, उनको कायदे से चूनी चोकर सब दिया जाता है।
आप उन्हीं आप उन्हीं
जो दुधारू नहीं उनको हल्का डाइट दिया जाता है।
जो दे रहे हैं उसको नहीं छोड़ते, जो दूध देना बंद कर दिया उसको छोड़ देंगे।
पूछिए कि जो जानवर दूध नहीं दे रहा है उस पर कितना खर्चा करते हो, जो दे रहा है उस पर कितना करते
ठीक,
चौदह रुपये भूसा बिक रहा है, चौदह पाँच सत्तर, एक, एक दिन पाँच एक टाइम पाँच किलो खाएगी, सत्तर रुपये एक साल में जानवर भूसा भूसा हो गया।
हाँ,
और जो साथ उसके बाद दाना खाएगी तो क्या होगा, ढाई तीन, इसमें ढाई तीन सौ रुपये खर्चा है एक जानवर।
मतलब इनका कहने का मतलब जो भाई साहब यहाँ बैठे हैं ये कह रहे हैं कि जो जानवर दूध नहीं देता उसको आप लोग खाना नहीं खिलाते हैं।
अरे भाई कहा है जब आदमी इंसान घर में घर नहीं काम करेगा, बूढ़ा हो जाएगा तो उसको उसको खाने बंद कर देंगे।
और दूध का रेट सही मिलता है?
हाँ सर, हाँ सही मिलता तो है ही सर।
दूध का रेट सही मिल जाता है? दूध का रेट ठीक है, है ना?
हाँ हाँ, सब काम चल जाता है, मगर यह कम है तब भी।
काम चल जाता है उससे, तब भी कम।
अरे भाई अब चौदह रुपये भूसा बिक रहा है, दूध दूध बिकना चाहिए अस्सी रुपये लीटर, सौ रुपये लीटर बिकना चाहिए इस समय तो।
दूध क्या कहते हैं भैया, बहुत देर से सुन रहे हैं आप। गाय समस्या है, गाय बैल
सर ये किसानों के गाय हैं, यही बांधेंगे, जब तक दूध देगा दूध देंगे, नहीं छोड़ देंगे।
नहीं बांधेंगे भैया, और और छोड़ेंगे जो है कहाँ बांधेंगे।
उसके बाद मतलब जब तक काम है तब तक रखेंगे, उसके बाद छोड़ देंगे। तो उन्हीं की गाय है तो उन्हीं के चर रही है ना, तो दूसरे के चरे नहीं जाए, नहीं तो दूसरे के चरेगी।
ठीक है, नहीं चल रही तो दिक्कत है। अपने खेत में चरवाते तो दिक्कत नहीं थी।
हाँ ठीक है वो, लेकिन उन्हीं की गाय है, अगल बगल चरेगी ही, कहाँ जाएगी वो, दूसरी जगह जाएगी नहीं।
सही पूछिए तो आवास पे जितना फ़ायदा मुसलमानों को फ़ायदा हुआ है तो मतलब।
आवास में, आवास योजना में आपके यहाँ मिले आवास?
हाँ सर, हाँ सर, नहीं सर हम लोग नहीं मिला है, हम लोग गांव के हैं।
आप किसको देखे हैं, आवास किसको मिला, कहाँ देखे?
हाँ सर, हर एक टाउन एरिया में सर जो है नगर पालिका में जो है पूरा मतलब ऑल टोटल जिसका मतलब रहने का भी ठिकाने तो वो भी मतलब बन गया है सर।
अच्छा, इस बार जो ढाई ढाई लाख रुपए सरकार की तरफ से बनाने के लिए मिला मिला है।
हाँ सर, हाँ हाँ, सबको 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 मिला सर। हाँ अरे भाई कटरा मिनीगंज चले जाइए आप, देखिए मतलब पूरा कटरा मिनीगंज सिटी देखिए, मऊआ में देखिए, मतलब डेरवा देखिए, रानीगंज देखिए, मतलब सब मतलब टाउन एरिया तो हो गया पूरा, सब बना है, सबको मिला भैया, किसी को नहीं मतलब बाकी मिला, सबको मिला है।
हम्म, सबको मिला है योजना, मतलब पहुंच रही है, मतलब
हाँ सर, हाँ सर।
सबसे बड़ी बात यह है कि पूरा पैसा सबको मिल रहा है, जितना आ रहा है उतना मिल रहा है, कहीं कोई गैपिंग नहीं, कोई दलाली नहीं, कोई लीकेज नहीं।
सरकार। हाँ
सीधा खाते में पैसा आ रहा है। पहले सब बिचौलिए खाते थे, कहाँ पहले खाते में कहाँ पैसा आता था,
पच्चीस हजार देते थे, दस हजार पहले ले लेते थे।
पहले दस हजार रुपया ले लिए।
हाँ,
सवा लाख रुपए जब आता था तो उनको दलाल जो है उनको पच्चीस तीस हज़ार रुपये वो खा जाते थे, साठ पैंसठ हज़ार इनको मिलता था, बेचारे कौन सा घर बनवाएंगे। अब तो मोदी जी योगी जी की इस व्यवस्था से सारा डायरेक्ट उनके खाते में पैसा रहा, सबका जो घर बन रहा है।
ट्रांसफर है ना, तो इससे सब अच्छा है, हमको मिल रहा है। हमारे जो जो योजनाएं बन रही हैं वो हमको मिल रहा है, और उनके में जो योजनाएं बनती थी वो स्वयं खा जाते थे। <laughs> हाँ बस साफ बात है।
आप जो है अपने चैनल के माध्यम से अखिलेश जी को ये बताइए कि वो हमने सुना है कि वो विदेश से इंजीनियरिंग का डिप्लोमा करके आए हैं, किसी बढ़िया मल्टीनेशनल कंपनी में वो अपने लिए जगह बना लें। अब इसके बाद उनका कोई जगह अस्तित्व है नहीं उत्तर प्रदेश में।
अच्छा, एक चीज़ और है अभी,
सात महीना पहले एक योजना चलाए थे भैंस पालन के लिए, बीस लाख रुपया उस पर लोन बहुत तीन परसेंट ब्याज पर था वो।
जैसे सुरक्षा।
एक बारगी चलाया और सारी बीस लाख उस उस योजना से लाभ यादव परिवारों को मिला। विधायक सांसद उनके जितने थे, जितने उनके पदाधिकारी थे, सारे सब उन्हीं को लोन मिला। किसी भी जनता के।
अच्छा एक सवाल और है मेरा आपसे भी कि भाजपा सरकार गाना गा रही है कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, और सपा वाले कह रहे हैं कि राम को कैसे कोई ला सकता है, राम तो सबसे पहले आए थे।
इससे पहले हर जगह केवल रो, रोक लगाते थे। मंद हाँ मंदिर पे, मंदिर में केवल हर जगह ये रोक लगवाते थे ना। केवल भाजपा एक ऐसी पार्टी थी जो जाकर लड़ाई कर रही थी, ये कहाँ थे? तो राम को तो वही लाए हैं।
राम राम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी को लाने से तात्पर्य ये है, इसके पहले उनको एक फटे टेंट में रखा गया था। हमारे रामलला को बाल्यावस्था में जो जहाँ जन्म स्थान है उनका, उनको फटे टेंट में रखा गया था। उनको जन्मभूमि तक लाने के लिए रास्ते में यही कांग्रेसी, यही सारे सेकुलर पार्टियां रोज रोड़ा लगाती थी, सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट देती थी। तो इन्होंने सारे रोड़ों को हटा करके भगवान श्री राम को फटे टेंट से सही जगह लाके स्थापित किया। इससे महान कार्य क्या हो सकता है? तो राम को तो यही लाए हैं।
लाने का मकसद यही है, ये नहीं कि राम तो बहुत पहले से आए, सनातन धर्म से वो है। राम के लाने का मतलब है कि उनको अपनी जगह पर भव्य मंदिर में स्थापित करना, ये है।
ये मेन मुद्दा यही है, उनकी स्थापना वहीं हो जाएगी। जैसे उनका मक्का मदीना है वैसे हम हम हमारे धर्म का वो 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 है।
अच्छा, जैसे चुनाव आते वक्त ये सब चीज़ें क्यों याद आने लगती हैं, मथुरा काशी, राम मंदिर और ये सारी चीज़ें?
देखिए सुन लीजिए, चुनाव चुनाव एक मिनट एक, एक मिनट एक मिनट एक मिनट चुनाव ही एक ऐसा, चुनाव का समय ही एक ऐसा टाइम होता है कि जहाँ पे सब चीज़ें काउंट की जाती हैं। सरकार बनाने और बिगाड़ने का मामला होता है। तो हमारे हित कहाँ सही है, हमारे जहाँ हित सही हो, जहाँ हमारा भविष्य उज्जवल हो, हम ऐसी सरकारों को चुने। इसलिए इन सारों मुद्दों को सामने लाया जाता है।
भाई साहब कह रहे हैं धर्म खतरे में है, कौन सा धर्म खतरे?
अभी फिर बोलेंगे, अभी फिर बोलेंगे, जब मथुरा में जहाँ कृष्ण भगवान का जन्म हुआ था वहाँ ईदगाह बना दिया गया है। अभी जब हम हमारी योगी हमारी सरकार जब बनेगी योगी जी की, उसको जब दरगाह को हटा के जन्मस्थली जब बनाएंगे, फिर ये चिल्लाएंगे अरे ये गलत हो रहा है। ये तो चिल्लाना इनका काम है।
एक चीज और
हम धर्म की रक्षा नहीं करेंगे।
तो खतरे में किससे है धर्म?
खतरे में है बदमाश, चोर, आवारा, बाकी कोई खतरे में नहीं है। सब खुशहाल हैं, सब खुशहाल हैं।
एक एक चीज ये है कि वो कह रहे हैं कि मंदिर मस्जिद का झगड़ा कौन लगाया है। सनातन धर्म से जब से इस पृथ्वी पर कृष्ण और राम और शंकर आए हैं, तो उस बाबर तो अब आया है ना, बाबर ने ही हमारे लिए हमको जो है कांटा बो के गया कि हिंदू मुस्लिम आपस में लड़ें। तो मुसलमान को ये चाहिए कि ये जब सनातन से यहाँ का, काशी जी में शंकर भगवान विराजमान है तो यहाँ पर मस्जिद अपने आप उनको हटा देना चाहिए। उनको वो पूछे कि मस्जिद कब की बनी है और ये काशी का वो कब का बना हुआ है।
क्या नाम है भैया?
विजय सिंह।
हाँ, नेतागिरी में आप हैं?
हाँ बिल्कुल है जी, बिल्कुल है, samajwadi Party से।
हैं? किस पार्टी से बिलोंग करते हैं? Samajwadi Party.
हाँ
यहाँ तो कह रहे हैं कि इस बार कह रहे हैं कि भाजपा की लहर है, समाजवादी।
भैया देखिए, हम हैं भाजपा से, ठीक है, वो तो बस है कि एक व्यंग मारना था, बाकी इसकी कोई बात नहीं। हमारी सरकार दस साल हुए आ गई और इसको हम इतने आगे ले जाएंगे जब तक हम अपने योगी सरकार को पीएम ना बना दें।
अच्छा,
जी हाँ सर, बिल्कुल बनाएंगे और सीना ठोक के बनाएंगे।
कैसे बनेंगे?
इनका काम देख रहे हैं ना आप, किस चीज़ में हर लाइन में देखिए सुख सुविधा, चाहे वो बिजली का हो उन्होंने दिया, चाहे वो सड़क हो वो ने दिया, गरीबों के लिए राशन बराबर दे रहे हैं, क्या चीज़ नहीं दे रहे हैं वो।
गरीबों को राशन दे रहे हैं, सब बिजली दे रहे हैं, और बिजली का बिल जो आ रहा है इतना महंगा।
तो कहाँ महंगा आ रहा है बताइए?
अखिलेश यादव कह रहे हैं हम तीन सौ यूनिट फ्री बिजली देंगे।
हमें उनका तीन सौ यूनिट फ्री नहीं चाहिए, वो हमें दे रहे हैं जो हम खर्चा कर रहे हैं, जो मीटर हमारा आता है हम उसको दे रहे हैं। वो अनर्गल तो नहीं मांग रहे हैं, वो अनर्गल तो नहीं मांग रहे हैं। हम उनका तीन सौ फ्री मुझे नहीं चाहिए। जब उनकी सरकार थी तब क्यों नहीं दिए?
अच्छा,
अब जब उनका सरकार आना बनना, वो दोबारा सत्ता में आना चाहे तो वो तीन सौ बिजली फिर देंगे, वो कुछ नहीं देंगे। अभी तो वो ये भी कह रहे थे कि हम किसानों के लिए सिंचाई भी फ्री कर देंगे। अरे हमें फ्री नहीं, हम जो चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं हम उसका देना चाहते हैं। हम उसलिए कर्म योग हैं, कर्म योग से चीज़ लेंगे ना कि फ्री लेंगे। अब वो ऐसा कुछ भी नहीं है।
महंगाई जो मुद्दा है,
थोड़ा सा हाँ लॉकडाउन की थी स्थिति, ऊंच नीच, सरकार ने भी बहुत सी चीज़ें वो अपनी आर्थिक व्यवस्था जो है, हाँ वो उन्होंने जैसे हाँ उसमें देखिए आपका रेलवे उन्होंने बंद करा रखा था, सड़कें बंद रखा थी, बसें बंद रखे थे, तो उन्होंने भी कहीं ना कहीं वो घाटा, उसकी जगह पे हम लोग को ऑफर में कोरोना वैक्सीन दिए, देश प्रदेश में हर जगह पहुंचाए हैं वो। ये सब है, अपनी आर्थिक स्थिति सब सुधार रहे हैं, धीरे धीरे बदलाव आएगा। और आ, आ, इससे अभी तक की जितनी भी सरकार थी इससे बेटर आज तक कोई सरकार नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी, और आगे इनसे अच्छा कोई सरकार काम कर भी नहीं पाएगी।
अच्छा, और जो जानवर जो खा रहे हैं,
जी हाँ सर। कहाँ है जानवर दिखाइए, कहाँ है दिखाइए।
अभी तो आपके सामने कैमरे पे किसान आके कह के गया हमारे सब गांव में सबसे।
हम भी एक किसान के लड़के हैं, हम आइए हमारे गांव में देख लीजिए, कोई जानवर हो, आपको गवर्नमेंट व्यवस्था दे रही है, आप व्यवस्था करके रखिए ना। कैसे जानवर, हमारे यहाँ में भी खेती होती है, हमारे यहाँ तो जानवर नहीं आ रहे हैं। ठीक है, आज वही एक जानवर था, आप कल बांध के रखते थे, आज वही जानवर आप छोड़ के क्यों रखे हैं? योगी मोदी का जानवर तो है नहीं, जनता पब्लिक का ही जो जानवर है वो बांध के रखे क्यों छोड़ के रखे हैं?
भाई देखिए जी देखिए, छुट्टा जानवर की जहाँ तक बात है, हमको छुट्टा जानवर स्वीकार है, छुट्टे अपराधी नहीं स्वीकार हैं।
जी हाँ सर।
दो हज़ार सत्रह से पहले जिस ढंग से छुट्टे अपराधी घूमते थे, हमको छुट्टे जानवर सौ बार स्वीकार है। बड़ी सीधी बात है, बड़ी सीधी बात है।
अखिलेश जी कह रहे हैं हम तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे। दस साल उनकी गवर्नमेंट थी, कभी पंद्रह दिन के हफ्ते में बिजली आती थी, कभी महीनों बिजली आती ही नहीं थी, कभी हम जब सो जाते थे बिजली आती थी, उठती तो बिजली चली जाती थी। आप आज कहाँ से ला के हमको तीन सौ यूनिट फ्री देंगे?
सिर्फ पांच जिले में ला, लाइट थी, सैफई और क्या कहते हैं वो,
कौन कौन से में? सैफई तो इटावा में आता है, इटावा मैनपुरी।
अरे वही यहाँ इटावा, मैनपुरी, एटा, यही सब था उनका, बस यही उनका था।
अच्छा
बाकी एक हफ्ते दिन, एक हफ्ते रात, मरे चाहे जनता चाहे जिए, उनसे मतलब नहीं था।
परिवार था वही उतनी तक
वहाँ डांस होना चाहिए, नाच गाना होना चाहिए सैफई में।
अच्छा,
सैफई महोत्सव, सैफई महोत्सव मनता था जनता के टैक्स के पैसे से, सैफई महोत्सव मनाया जाता था।
भाई सफाई महोत्सव मनाया जाता था, करोड़ों करोड़ रुपया महोत्सव में खर्चा किया जाता था, करोड़ों करोड़ रुपया जो है सफाई के में महोत्सव में खर्चा किया जाता, बड़ी बड़ी डांसर आती थी। वही पैसा अगर विकास में लगाते तो आज मुलायम अखिलेश जो है इस घाट के न पहुंचते,
किस घाट पहुंच गए?
एकदम निचले स्तर से नीचे स्तर के घाट में पहुंच गए। और आने वाले समय में वो अपने लिए अगर सही जगह नहीं ढूंढेंगे तो उनके लिए बड़ी दिक्कतें होंगी। उनको जनता कभी माफ़ नहीं करेगी जो जो जनता के लिए उन्होंने किया है वो सब।
अच्छा, प्रतापगढ़ की सीट कुंडा भी है, कुंडा भी विधानसभा है। अगर रघुराज प्रताप सिंह और राजा भैया वहाँ से लड़ रहे हैं, कभी भी सपा ने उनका विरोध नहीं किया, इस बार गुलशन यादव को उतार दिया है वहाँ से। क्या लगता है इस बार गुलशन?
कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमारे महाराज हैं, उनकी सीट एक लाख से ऊपर की वो विजयी होंगे, उसको कोई रोक ही नहीं सकता, कोई रोक ही नहीं सकता।
अब इसी से आप अखिलेश यादव के मानसिक दिवालियापन देखिए। कुंवर माननीय रघुराज प्रताप सिंह के खिलाफ उनको प्रत्याशी भी मिला तो अपराधी।
लेकिन साथी तो उन्हीं का है ना।
भाई साथी क्या साथी क्यों, समर्थक उनके हजारों हैं, उनके हजारों। अब मोदी जी के सब लाखों प्रशंसक हैं, तो उसमें से कोई कत्ल कर दे तो क्या मोदी जी दोषी हो गए?
नहीं, मोदी के साथ कोई ऐसा आदमी घूमता नहीं था चौबीस घंटे।
नहीं भाई, क्यों नहीं, बहुत लोग घूमते हैं, बहुत लोगों के उनके फोटो हैं, तो क्या कभी उस, उससे गलती हो जाए तो दोषी मोदी जी हो गए? बिल्कुल नहीं। वो लोकप्रिय नेता, उनके उनके लाखों फॉलोअर हैं रघुराज प्रताप सिंह जी के। अब उसमें से कोई कत्ल कर दे, कोई बलात्कार कर दे तो रघुराज प्रताप सिंह क्यों दोषी हो जाएंगे भाई? जो दोषी है उसके खिलाफ सजा हो।
वो हमारे महाराज हैं, उनको कोई भी नहीं हरा सकता। गुलशन यादव उनके सामने चींटी से भी कम, भुनगे के बराबर उनका अस्तित्व है, वो कुछ नहीं कर पाएंगे। वो महाराज महाराज हैं और उनसे अच्छा वो गरीब जनता का इतना जो है प्रोत्साहित करते हैं, इतना अनुदान देते हैं, उनको फ्री में दवा करवाते हैं। वो बहुत ही अच्छे आदमी हैं, बहुत ही अच्छे आदमी।
अच्छा, वो यहाँ के लोगों के लिए बहुत अच्छे हैं, तो इस बार कोई फर्क नहीं पड़ेगा गुलशन यादव।
नहीं नहीं,
गुलशन यादव कह रहे हैं कि बहुत
अरे गुलशन यादव कुछ नहीं, गुलशन यादव नहीं।
गुलशन यादव नहीं भैया, गुलशन यादव छोड़ दीजिए, अखिलेश यादव खुद आ जाए उस विधानसभा से, अगर वो जीत के चले जाए फिर बताइएगा कहाँ आए हैं, लड़ने आ जाएं।
वो आके लड़ लें।
चुनाव अगर उनकी हिम्मत है चुनाव लड़के देख लें।
पहचानते ही नहीं, कह रहे कौन राजा भैया,
कौन राजा भैया, और चुनाव लड़ेंगे तब उनको पता चल जाए कौन है राजा भैया।
अखिलेश जी सही कह रहे हैं, जब वो अपने पाप आप अपने पिताजी को, अपने चाचा जी को पहचानने से इनकार कर दिया तो उनसे अपेक्षा ही यही है, उनसे यही अपेक्षा ही है भाई।
भाई पहचाने ना वो भयाहू पहचाने, उनकी भयाहू भाजपा का प्रचार कर रही है, यही सब तो कारण है। शिवपाल यादव अलग रो रहे हैं, जो जो परिवार का नहीं हुआ देश का कहाँ से होगा।
परिवार का नहीं हुआ वो देश का क्या होगा। क्या नाम है, क्या नाम है आपका?
कुलदीप तिवारी।
क्या लगता है कुलदीप साहब,
बस बीजेपी जीत गई और क्या लगता है।
रोजगार नहीं है युवाओं के पास, बता रहे हैं लाठी पड़ रही है सरकार में, बहुत खा रहे हैं,
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, केवल ये मानसिकता को भ्रम में डाला जा रहा है। बीजेपी जीती हुई है। और रोजगार की बात है तो पाँच साल में कोरोना, तीन साल आगे, दो साल बचे थे, उसमें काफ़ी काम हुआ है। अब पाँच साल आगे देखिए रोजगार पे पूरा काम होगा।
पूरा काम।